Video में आप लोगों का स्वागत है। फाइनली Shiba Inu का etf आएगा। ये एक ऐसा सवाल है जिसके बारे में कमेंट्स पूछे जा रहे हैं और जहां तक एक खबर के हवाले से ये पूछा जा रहा है उसमें हम देखेंगे कि कितनी सच्चाई है, क्योंकि Shiba Inu का etf launch होना अपने आप में बहुत बड़ी बात है और अगर ये आता है तो एक तूफान आएगा। एक तरीके से Shiba Inu सभी Crypto Currency को पीछे छोड़ते हुए फिर bitcoin ही क्यों ना हो उसको भी पीछे छोड़ देगा। तो इसकी खबर को हम यहाँ पर पड़ताल करने वाले हैं। सबसे पहले तो यार Shiba Inu को छोड़ो, bitcoin को पकड़ो। bitcoin यहाँ पर छत्तीस हज़ार डॉलर के आसपास चल रहा है, लेकिन यार यहाँ पर अचानक से क्या हो गया कि प्राइस रेगुलर बेस पर गिर रहा है यहाँ पर। तो इसके पीछे इसका जो अभी आपने cpi data जो देखा है वो कहीं ना कहीं इसका लॉन्च हो रहा है। और अगर cpi data अगर आप देखें तो अभी 3.3 या 3.7 के लगभग आने का यहाँ पर चल रहा है। अगर cpi data, क्योंकि बेसिकली आज लॉन्च होना है cpi data और इस कारण से bitcoin की प्राइस यहाँ पर डाउन गई है, क्योंकि यार इन्वेस्टर सोच रहे हैं कि पहले cpi data आ जाए उसके बाद ही यार bitcoin में आगे कुछ करा जाए। तो यहाँ पर cpi data क्या है? cpi data यहाँ पर क्लियर है कि cpi data अगर आता है और पक्ष में आता है, यानी कि cpi data 2% तक आ जाता है, तो यहाँ पर bitcoin की प्राइस ऑब्वियसली 36,000 डॉलर से लेकर से बढ़कर 4,000 डॉलर तक आपको देखने को मिल जाएगा, 40, ठीक है। लेकिन अगर यहाँ पर जो cpi data है वो अगर इसी टाइप से रहता है और जिस टाइप से यहाँ पर cpi data बताया जा रहा है कि 3.3 या 3.7 तक पहुँचेगा, अगर इससे ऊपर या ये रहता है तो ऑब्वियसली यार bitcoin में आपको ऐसी ही गिरावट देखने को मिलेगी। तो डिपेंड करता है cpi data के ऊपर। cpi data अगर बढ़ गया तो फिर तो नेगेटिव में गया तो bitcoin की प्राइस ऐसे ही रहेगी और नीचे जा सकती है। देखिए ग्राफ ही नीचे की तरफ जा रहा है। वही अगर पॉजिटिव cpi data आता है तो अच्छी खबर bitcoin के लिए हो सकती है। तो यहाँ पर ये सबसे बड़ा सवाल है। लेकिन यार एक खबर निकल कर ये आ रही है कि यार आपने भी इस न्यूज़ को देखा होगा, कहाँ गई वो न्यूज़, XRP को लेकर कि XRP after fake BlackRock ETF filing. यहाँ पर आपने देखी होगी कि ब्लैक रॉक ब्लैक रॉक की तरफ से etf filing की गई है XRP की।
तो ये एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ थी। और जब XRP ETF की फाइलिंग हो रही है XRP की, तो यार फिर तो शिबा की भी ETF आएगी और फिर यार bitcoin की तो आने ही वाली है। और आपने देखा होगा ethereum भी यार ETF के लिए छः बार अप्लाई कर चुका है, तो फिर तो उसकी भी ETF आएगी। लेकिन यार सबसे बड़ा सवाल ये है कि XRP की ETF कब आ रही है? तो मैं आपको बता दूं, ये जो खबर आपने भी देखी होगी ये फेक है, यहाँ पर लिखा है, ठीक है, फेक। ब्लैक रॉक कहीं पर भी इन्होंने मेंशन नहीं किया है, कहीं पर भी नहीं बताया है कि ये ETF की फाइलिंग लेकर आ रहे हैं, क्योंकि ब्लॉक ब्लैक रॉक को पता है कि भैया जब bitcoin की ही ETF नहीं आई है तो फिर XRP की ETF आने का सवाल ही नहीं है। और Shiba Inu की तो भूल ही जाइए कि Shiba Inu की कुछ ETF आ सकती है। तो जो लोग ये कह रहे हैं ना कि ETF आएगा Shiba Inu का जल्द ही आने वाला है, क्योंकि Shiba Inu से रिलेटेड भी एक फेक न्यूज़ चल रही है जहां पर कहा जा रहा है कि Shiba Inu आपका XRP, आपका ethereum, bitcoin, आपका और भी जो कॉइन है ना, लाइट कॉइन वगैरह, ये जितने भी है ये सब की ETF आ रही है। अब भैया जब bitcoin की ETF में इतने लाले पड़ रहे हैं तो फिर Shiba Inu की ETF की तो संभावना ही अभी कुछ भी नहीं है। हाँ, भविष्य में कुछ भी हो सकता है, लेकिन यहाँ पर ब्लैक रॉक ने क्लियर करा था कि यहाँ पर कोई XRP की जो ETF है फाइलिंग नहीं हुई है। उसके बावजूद अगर आप देखोगे तो यहाँ पर देख सकते कितना बड़ा पंप आया था XRP के प्राइस में। अचानक से यहाँ पर देखो कितनी बड़ी ग्रीन कैंडल बनी थी, अचानक से उछाल आया था। और जैसे ही ये पता पड़ा कि ये तो फेक न्यूज़ है तो उतना ही डंप भी रहा। या फिर कुछ लोगों ने यहाँ पर बेचारों ने जो भोले भाले थे उन लोगों ने ये खबर सही मान ली और एकदम इन्वेस्ट करा। बहुत सारे बायर उन्होंने आए एकदम, और XRP की प्राइस को देखो कहाँ पर ले गए, कितनी बड़ी ग्रीन कैंडल बनी है। लेकिन कुछ लोगों ने इसका फ़ायदा उठाया और जैसे ही फ़ायदा उठाया तो आप देखोगे कितनी बड़ी रेड कैंडल भी बनी। मतलब कुछ लोगों का नुकसान हुआ इस फेक न्यूज़ से और कुछ लोगों ने इसका फ़ायदा उठाया। आपको मैं बार बार यही कहता हूँ कि इस चैनल के साथ अगर आप जुड़ते हैं तो आपको इस टाइप का कभी भी लॉस नहीं होगा और कभी भी आप बड़े लॉस से बच सकते हो, कभी भी नहीं फंसोगे। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो या फ़ायदा है आपको मिलेगा फ़ायदा, ये कहने की बात नहीं है। बाकी आपकी मर्जी, चैनल सब्सक्राइब करो या ना करो, कोई ज़बरदस्ती नहीं है तो कहोगे कि ऐसा बोल रहे हैं। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ग्रीन कैंडल देखो कितनी बड़ी, उसकी बॉडी और उसका शेप कितना बड़ा है। लेकिन यहाँ पर अगर आप बाइंग की देखो रेड कैंडल, तो कहाँ तक, कितनी ऊपर तक गई थी, यहाँ तक चली गई थी वो, फिर उसके बाद गिरी, मतलब हाईएस्ट पॉइंट इसका यहाँ तक था, लोअर पॉइंट तो है ही नहीं, छोटा सा है, लेकिन हाईएस्ट पॉइंट यहाँ तक चली गई थी सेलिंग, उसके बावजूद फिर यहाँ पर जाके रुकी है। तो लोग फेक न्यूज़ पर भी कितना विश्वास करते हैं, ये बात आ रही है सामने। और इसी टाइप से Shiba Inu की एक खबर चल पड़ी है कि Shiba Inu ETF लाएगा, ETF लाएगा। भैया कुछ भी नहीं है। क्लियर तो ये है कि जब bitcoin का ETF नहीं आया तो Shiba Inu, ethereum, XRP की तो छोड़ ही दीजिए यार। Shiba Inu के ETF लाने में इतने लाले पड़ रहे हैं। हाँ ये है कि bitcoin का ETF आ जाता है, उसके बाद ethereum के ETF आ जाएगा, ये तो अच्छी चीज़ है। उसके बाद हो सकता है अगर ये सफल होता है, bitcoin, ethereum, इनका ETF सफल होता है तो फिर ब्लैक रॉक जैसी कंपनियां और भी आपको यहाँ पर जो है जो ETF है वो ला सकती है। ठीक है, तो ये देखना ज़रूरी है कि यार bitcoin और इनका ETF कब तक आता है और कितना सफल होता है। सफलता के ऊपर डिपेंड करेगा बाकी का, क्योंकि यहाँ पर कोई दिक्कत तो है नहीं ETF लाने में। हाँ, लेकिन अप्रूवल में ही तो सबसे बड़ी समस्या है। एक बार भरोसा कायम हो गया तो ज़रूर मिलेगा। और जिस दिन Shiba Inu का ETF आता है तो आप सोच के चल लो बहुत बड़ा आपको इसमें पंप देखने को मिलेगा। लेकिन अभी तो कुछ भी आसार नहीं है यार, कुछ ऐसी खबरें नहीं हैं, लेकिन भविष्य है यार, कुछ भी हो सकता है। अगर bitcoin इनका परमिशन मिल जाती है तो अच्छे संकेत यहाँ पर देखने को मिलेंगे। तो हम बात कर रहे थे कि यार क्या हो सकता है, तो कुछ भी नहीं है, लेकिन ये कुछ खबरें आपको चौंका सकती है कि जल्द ही यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा शिबा की प्राइस में इंक्रीजमेंट। ये अच्छी चीज़ है। और उसी के साथ शिबा की प्राइस में भी यहाँ पर पंप देखने को मिल जाएगा। ठीक है, तो एक छोटा सा वीडियो था यार, I hope आपको वीडियो देखने पर मज़ा आया होगा। चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो लाइक, नया चैनल है। नमस्कार।